हुआ है है लो गाइस आज आपको हम बताएंगे प्लाजो कटिंग करने ऐसे तो हम अपना वीडियो में सारी कभी प्लाजो बताएं ऐसे भी कप्रा में प्लाजो कटिंग करने बताएं तो आज चलिए हम इसका प्लाजो बनाएंगे और इसका हम सूट बनाएंगे तो हम गोल् तो हम उपड़ से 15 इंची लेंगे मियाने के लिए तुनी 18 मेरा होता है तो 9 हम बीचों बीच लगाएंगे और उसके बाद इसके सहाथा से हम इसको हम डिवाइट कर देंगे देखिए और इस तरह करके हम 15 इंच लेंगे और ऐसे हम इस तरह करके मिला लेंगे और हम इसका आधा भाग लेंगे साड़े छे से साड़े साथ और इधर भी हम साड़े साथ लेंगे और यहां से हम एक लंबी लाइन घिच लेंगे और यहां से हम गुलाई देंगे इस तरह करके देखिए इस तरह करके हम गुलाई देंगे और यह हमारा पैंट प्लाजों में है बाकी थोड़ा फैल रखेंगे और इसको हम इसमें कमर के लिए अलग से हम कपड़ा जोड़ेंगे तो इसके लिए देखिए हम यहां से इस तरह करके धर डाउन करेंगे इसी तरह इस साइड से भी हम दो इंच ले लेंगे देखिए इस जगह हम दो इंच लिए है तो इधर भी हम दो इंच ले लेंगे और यहां से हम डाउन कर देंगे देख सकते हैं और यह हम पिंच करके मेरा मारिजिन में शिलावी जाएगा यहां भी हम पिंच ही मेरा मारिजिन में जाएगा आएगा और कि देखिए इस तरह सिधा लाइंगेज के हलका सा यहां पर डाउन किये हुए है और इसके बाद हम कट कर लेंगे तो हम इस जगह से स्टार्टिंग करेंगे कट करने के लिए और हम इसमें कमर के लिए अलग से हम जोड़ेंगे उपर क्योंकि हमको चालीस होगा मेरा कपड़ा के लेंट जो है चालीस से है तो इसमें हम कमर पट्टी जोड़ के अलग से निकालेंगे यह मेरा इसमें ज्यादा हम चोड़ा बनाए हुए है थोड़ा सा फैल रखेंगे हाप इंच मेरा इस तरह मार्जिन सिलाई जाएगा आप इस तरह करेंगे इस तरह हम लखी रहा पिंची का रख लेंगे सीधा इसमें हम डबल कप्रा मोड़ेंगे फूल्ड करेंगे और यह हम कट नहीं करेंगे क्योंकि मार्जिन का मेरा सिलाई है चीन है और इधार से भी देखिया हम इस तरह करके कट कर लेंगे कि देख सकते हैं और इतना इतना हम सी लेंगे दोनों और से हाफा भी इंच इसके बाद हम यहां समयानी कट करेंगे इसके बाद हम यह बीचों बीच कट कर लेंगे पार्ट वन में आपको कटिंग करने बता रहे हैं पार्ट टू में हम आपको सिलाई करने बताएंगे तो देखिए इसमें मेरा चार पहा निकल गया है इसमें चार पोल्ड है आप देख सकते हैं वन टू थ्री फोल्ड यह हमारा फोल्ड फोल्ड में डिवाइड हो गया है इसके बाद देखिए यह वाला इसमें हम कमर पट्टी ज्वेंट करेंगे तो यह मेरा डबल फोल्ड है और इतना मेरा कपड़ा चाहिए तो आप देख सकते हैं इसी तरह सेम हम इसमें भी इस तरह करें तो पहले हम बराबर कपड़ा को कट करेंगे हम बराबर मिला लेंगे इसी तरह इधर भी हलका कट कर लेंगे ताकि हमारा बराबर कपड़ा कटे उसके बाद देखिए यहां से हम मिलाकर इस जगह पर हम कट कर लेंगे आप देख सकते हैं और यानि चार फोल्ड है तो हम चार फोल्ड का कपड़ा लेंगे देख सकते हैं यहां पर बेल्ड के लिए हम जुएंट करेंगे तो मेरा पटि आप प्लाजो कटिंग करना का कैसा लगा अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कॉमेंट सेयर और सस्क्राइब किजिए अगा आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अपसे नेक्स वीजियो में टेक के और और बाई बाई